नमस्कार, बहुत स्वागत है देख रहे हैं Jyotish Zara Hat Ke, मैं हूं आपके साथ आपका एस्ट्रो फ्रेंड संतोष संतोषी। और आज जो विषय लेकर के आए हैं, एक ऐसी दशा के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका ध्यान हर किसी को देना है। क्यों? क्योंकि इस दशा में दो बातें अगर आपने ध्यान में नहीं रखा तो आपको मिटने से कोई नहीं रोक सकता। मित्रों, एक बात याद रखिए, हम अपने जीवन में उस चीज को भोगते हैं जो हमारी दशा चल रही होती है। 80% तक हमें दशानाथ का फल मिलता है और 20% में बाकी सब आ जाते हैं। अंतर प्रत्यंतर, सूक्ष्म प्रत्यंतर, अति सूक्ष्म प्रत्यंतर, प्राण दशा, एवरीथिंग, गोचर, सब कुछ, कोई हमारे साथ रह रहा, सब कुछ। 80% दशानाथ आपको फल देता है। 100 कह लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ऐसी स्थिति जब आती है तो आपको उस एक खास दशा में दो बातों का ध्यान रखना। पहले तो यह जानना है कि वो दशा कौन सी है। मित्रों, वो दशा है शुक्र की दशा। अगर आपकी कुंडली में, अच्छा, शुक्र की अंतर्दशा में 40%, प्रत्यंतर दशा में 20%, सूक्ष्म प्रत्यंतर में 10%, दो बातों का महाध्यान देना है। नंबर एक, अगर आपकी कुंडली में शुक्र की दशा चल रही हो तो आप किसी भी महिला कन्या का अनादर मत करिएगा। नंबर दो, क्या होगा वो मैं बताऊंगा। दूसरे नंबर पे जो विशेष ध्यान देना है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप नारी का बहुत सम्मान करिए, भैया अपमान न करिए, हम इस पर फोकस कर रहे हैं। बहुत लोग को लगता है ना कि स्त्री के सामने झुक गए, छोटे हो गए। स्त्री ने पूछ लिया कहां जा रहे हैं तो It's not your business. How dare you, how can you ask me कहां जा रहे हो? ऐसे सुनते हैं हम तो छोटा ठीक है यार, लेकिन मूल हम बताएंगे, अभी करेंगे तो भरेंगे, उसमें कौन सी बहुत बड़ी बात है। लेकिन अब एस्ट्रो फ्रेंड हैं, आपने दोस्त माना है, मोहब्बत करते हैं, टाइम दे रहे हैं हमें, अपने मोबाइल का डाटा खत्म कर रहे हैं, है कि नहीं? तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। और आप जब हमें देखते हैं तो हमें यूट्यूब से कुछ पैसे मिलते हैं, तो ये हमारी नमक हरामी होगी अगर हम आपको सही जानकारी नहीं देते हैं। पत्थर पहनने से थोड़ी ना कुछ होता है। सौ सेंट का हीरा पहन लिए तो शुक्र बड़ा मगन हो गया ना, पटक के मारेगा तब भी, चढ़ बैठेगा उठा करके एकदम। दूसरे नंबर की चीज जो आपको विशेष ध्यान देना है, शुक्र की दशा हो तो अकेले रहने का जहमत न उठाइएगा। शुक्र की दशा में अगर आप अकेले रहते हैं, स्पेशली गर्ल्स, लड़कियां, तो मोर देन 90% चांसेस हैं कि आपको कोई चीट करेगा। अकेले रहेंगे आप, अकेले रहेंगी आप, उस अकेलेपन का कोई फायदा उठाएगा, चिकनी चुपड़ी बातें करेगा, आपके करीब जाएगा, आपको फिर धोखा देगा। शुक्र की दशा में जो आपके करीब गया, जो भी गया, बॉयफ्रेंड, गर्लफ्रेंड, ओनली फ्रेंड, ये भी आजकल युवाओं में ट्रेंड है ना, we are just friends. Shahrukh uncle वाली बात भूल गए, कुछ कुछ होता है पिक्चर में बोला था, लड़का लड़की कभी दोस्त नहीं हो सकते, कुछ ना कुछ फीलिंग्स तो रहेंगी ही रहेंगी, ये बट नेचुरल है, ये प्राकृतिक देन है, ये प्रकृति प्रदत्त है, we can't deny it. Only friends, what is this, what the hell is this, only friends, मुझे एकदम नहीं पसंद ये चीज। There is something, there is some emotions are involve. एक तरफ से, दोनों तरफ से तब तो पॉजिटिव है, बट एक तरफ से अगर है तो निगेटिव है। तो जो शुक्र की दशा चल रही है उसकी तरफ से तो पॉजिटिविटी के साथ कनेक्शन है, बट सामने वाले की दशा शनि की चले तो ससुरा वो तो चीटे करेगा ना।
कभी इस पर भी पूरा बहुत बड़ा सा शो हम बनाएंगे कि किस दशा में किसके करीब जाने पर क्या होगा, और दशाओं के हम आपको सिम्टम्स बताएंगे, आपको कुंडली देखने दिखाने की जरूरत नहीं है। तो दो चीजों का ध्यान रखना है। अगर आपकी शुक्र की दशा चल रही है, खास तौर पर लड़कियों को बहुत आगाह मैं कर रहा हूं, अगर आपकी शुक्र की दशा चल रही, doesn't matter where your Venus is situated in your horoscope, debilitated है, एक्साल्टेड है, कुछ भी हो, राहु के साथ शनि, डजंट मैटर, शुक्र की दशा है तो उसके मूल गुण आपके अंदर आ ही जाएंगे। तो शुक्र की दशा में आपको बहुत संयत रखना है। पुरुषों के लिए खास तौर पर किसी महिला का, स्त्री का अनादर नहीं करना है, नारी का अनादर नहीं करना है। घर में जितनी बुजुर्ग महिलाएं हैं, उपाय बता रहा हूं, उनका पांव जरूर छुएं जो बड़ी हैं, बहन हो, भाभी हो, मम्मी हो, दादी हो, कोई भी हो, आपसे एक घंटा भी कोई उम्र में बड़ा है तो उसके चरणों को हाथ लगाएं और प्लीज कृपा करके, रिक्वेस्ट है आपसे, being a friend, humble request है, आप महिलाओं का अनादर ना करें। अगर आपने चंद सेकंड के लिए एक पुरुष होकर के एक महिला के लिए सीट ऑफर किया, आप मेट्रो में यात्रा कर रहे हैं, बगल में एक स्त्री खड़ी है, 10 साल की गुड़िया खड़ी है, आपने ऑफर कर दिया, यार छोटे तो नहीं हो गए। हाँ, एक्सेप्शनली अगर आपके पाँव में तकलीफ है, कष्ट है, आप तो आप एक्सक्यूज कर सकते हैं कि सॉरी मैं आपको सीट ऑफर कर सकता था लेकिन मेरे पाँव में तकलीफ है, I am so sorry. आप इतना भी कह देंगे ना तो वो लड़की, वो महिला, वो स्त्री आपके प्रति सद्भाव से भर जाएगी। आपको जो करना वो हमने आपको बताया। आपको किसी भी महिला का अनादर नहीं करना है, अपमान नहीं करना है और अकेले नहीं रहना है। मैक्सिमम कोशिश करनी है कि कोई बड़ा आपके साथ जरूर हो। Thank you so much, बहुत बहुत प्यार आप लोगों को हमारी तरफ से भी। और आज कल दो दिन जल्दी से आप चंडीगढ़ में हमसे मिल सकते हैं और कल परसों पंद्रह सोलह, परसों नरसों सॉरी पंद्रह और सोलह को जयपुर में, राजस्थान में, तो दोनों जगहों पर हम आपका बहुत स्वागत करेंगे। अच्छा, यहाँ पर आकर के आप गया जी की भी बहुत सारी जानकारियाँ ले सकते हैं। अंकुर जी ब्रीफ कर देंगे, शैलेश जी भी रहेंगे, पंडित जी, तो सब साथ में ही रहेंगे। आइए स्वागत करेंगे आपका। नमस्कार, श्री राधे।